अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to bike Mania PK. So guys, series को कंटिन्यू करते हुए आज हम दो बाइक्स को और ऐड करेंगे, जिसमें एक है बजाज का C T one two five X और दूसरा है होंडा का सी जी वन टू फाइव। दोनों बाइक्स के कंपैरिजन के अंदर आज मैं इनकी प्राइस को कंपेयर करूंगा, इनके स्पेसिफिकेशंस, इनके फ़ीचर्स और दोनों बाइक्स में क्या क्या खासियत है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो शुरू करते हैं डिज़ाइन से। डिज़ाइन में अगर हम सी जी वन टू फाइव की बात करें तो Honda C G one two five का जो डिज़ाइन है इस वक्त आपके सामने है और पाकिस्तानी कम्युनिटी के हिसाब से कुछ लिमिटेड लोग हैं जिनको इसका डिज़ाइन बहुत पसंद है और जिनकी वजह से होंडा अपने डिज़ाइन को चेंज नहीं कर रहा। पिछले 40-50 सालों से आपको सेम डिज़ाइन ही मिल रहा है और मुझे लग रहा है कि जब तक Honda C G one two five चलेगा आपको डिज़ाइन यही मिलेगा इसका। तो डिज़ाइन वाइज तो आपको बाइक बिल्कुल नॉर्मल सा मिलता है, कुछ ख़ास कुछ नया नहीं है इसके अंदर। अगर हम दूसरी तरफ बात करें Bajaj C T one two five X की, तो बजाज ने इसके अंदर रिसेंट चेंज किया है और जो इनका नया मॉडल है इस वक्त आपके सामने है। इस बाइक के अंदर आपको जो डिज़ाइन मिल रहा है वो अपनी जगह काफ़ी अच्छा है। बाइक के अंदर आपको क्लासिक फ्रंट से लुक मिल रही है और बाइक ओवरऑल एक स्क्रैम्बलर जैसा लगता है। और बाइक के अंदर आपको फ्रंट पे जैसा कि आप देख सकते हैं कि डिस्प्ले भी मिल रही है, बाइक के टैंक का डिज़ाइन भी अच्छा है और इस पे भी अगर आप चाहें तो तीन से ज़्यादा बंदे बिठा सकते हैं। और अगर इसको कंपेयर करें हम Honda C G one two five से तो डेफिनेटली डिज़ाइन का नंबर इस बाइक को जाएगा। अगर फ्रंट लाइट की तरफ आ जाएं तो फ्रंट लाइट में Honda C G one two five के अंदर आपको सिंपल बल्ब मिल जाएगा। इस बाइक के आप इंडिकेटर्स देख सकते हैं कि काफ़ी पुराने हो चुके हैं इसके इंडिकेटर्स। मेरे ख्याल में और कुछ नहीं तो ये 10 से 15 साल से चल रहे हैं इसके सेम टू सेम इंडिकेटर्स। अगर दूसरी तरफ बजाज को देखें तो बजाज के अंदर आपको फ्रंट पे डी आर एल्स मिल जाएंगी, इसके अंदर आपको पार्किंग का बल्ब मिल जाएगा, हेडलाइट हाई लो का बल्ब मिल जाएगा और इसका 12 वोल्ट का हेलोजन बल्ब है फ्रंट पे। इंडिकेटर्स आपके सामने है कि डिज़ाइन इंडिकेटर्स का चेंज है, तो फ्रंट लाइट के भी definitely Bajaj C T one two five X को पॉइंट जाएंगे। इसी तरह अगर हम बात करें बैक लाइट की, तो बैक लाइट में जो Honda C G one two five की है वो सिंपल बैक लाइट है, सिंपल उसके अंदर बल्ब अवेलेबल है और इसके अंदर आपको जो इंडिकेटर्स मिल रहे हैं, जैसे कि आपने देखा कि पुराने सेम टू सेम इंडिकेटर्स हैं, जो बैक इसका मडगार्ड है वो मेटल का मडगार्ड है। अगर हम बात करें बजाज की, तो बजाज के अंदर आप देख सकते हैं कि इसके अंदर आपको जो बैकलाइट मिल रही है वो सिंपल सी छोटी सी बैकलाइट है। जिस तरह आपको पाकिस्तान में इन्फिनिटी मिल रहा है उस तरह इसके अंदर आपको बैकलाइट मिल रही है सिंपल सी, और बैक पे इंडिकेटर्स भी आपके सामने हैं। इसके बैक का जो इसका मडगार्ड है वो हार्ड प्लास्टिक का बैक मडगार्ड है।
अब अगर बात करें कि पॉइंट किसको जाए इनमें से, तो मेरे ख्याल में बैकलाइट का पॉइंट जाएगा honda 125 को। उसकी रीज़न ये है कि आपको बैक पे सिंपल बल्ब मिल रहा है और सिंपल बल्ब भी आपको C T one two five X के अंदर भी मिल रहा है। इंडिकेटर्स आपको इस बाइक के थोड़े से चेंज मिल रहे हैं, उसके पाकिस्तानी जिस तरह आपको सी डी सेवेंटी मिल रहा है उससे थोड़े बहुत रिजेंबलेंस करते हैं। और C T one two five X के अंदर आपको बैक पे हार्ड प्लास्टिक का मड गार्ड मिल रहा है, जबकि अपने honda 125 के अंदर मेटल का मड गार्ड है। तो बैकलाइट की तरफ से मेरे ख्याल में पॉइंट जाएंगे honda CG 125 को। इसके बाद अब हम आते हैं फीचर्स की तरफ। तो फीचर्स में अगर honda CG 125 की बात करें तो मीटर के अंदर आप देख सकते हैं कि इस बाइक के अंदर आपको आरपीएम मिल रहा है और स्पीडोमीटर मिल रहा है, बस इसके अलावा कुछ नहीं है इसके अंदर। बाइक के अंदर अगर असेंबलीज की तरफ आएँ तो राइट साइड के ऊपर आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। लेफ्ट साइड के ऊपर बाइक के अंदर हेडलाइट हाई लो है, ऑन ऑफ है, इंडिकेटर्स लेफ्ट राइट है और हॉर्न है, जो कि सिंपल आपको एक सी डी सेवेंटी के अंदर भी मिल रहा है। अब अगर बजाज की बात की जाए तो बजाज का जो मीटर है इसके अंदर आपको सिर्फ स्पीडोमीटर देखने को मिल रहा है, इसके अंदर आपको फ्यूल गेज देखने को मिल जाता है, इंजन चेक लाइट का ऑप्शन है, बाइक जब स्टैंड पे होगा तो उसका भी इसके अंदर लाइट है, और बाइक के अंदर आरपीएम मीटर अवेलेबल नहीं है इस टाइम पे। और बाइक की अगर आप हैंडल देखें तो इसका ज़रा यूनिक सा हैंडल आपको मिल जाता है और हैंडल के ऊपर आपको फ्रंट पे एक ग्रिप भी इंस्टॉल्ड मिलती है, जिससे कि आपका हाथ वगैरह कहीं स्लिप ना हो या कोई भी आगे बैठता है, जैसे छोटे बच्चे हम बेसिकली बिठाते हैं तो उनका हाथ स्लिप नहीं होगा, और ये बेसिकली उसके लिए है, बस एक कवरिंग कर दी है इसके ऊपर ताकि इसकी लुक जो है वो थोड़ी सी बेहतर हो जाए। फ्रंट पे आप देख सकते हैं कि यूएसबी सॉकेट भी इसके अंदर अवेलेबल है, आप अगर मोबाइल चार्ज करना चाहें तो इसके अंदर चार्ज कर सकते हैं। अगर असेंबलीज की तरफ आ जाएं तो राइट साइड के ऊपर बाइक के अंदर आपको हेडलाइट ऑन ऑफ मिल जाता है। इसके अलावा बाइक के अंदर आपको सेल्फ स्टार्ट भी इंस्टॉल्ड मिलेगा। और अगर आप इसके अंदर लेफ्ट साइड पे देखें तो लेफ्ट साइड पे आपको डिपर मिल रहा है, हेडलाइट हाई लो है, इंडिकेटर्स लेफ्ट राइट है और हॉर्न अवेलेबल है इस बाइक के अंदर। तो फीचर्स वाइज डेफिनेटली हम नंबर देंगे Bajaj C T one two five X को। अब अगर टैंक और पेट्रोल एवरेज की बात की जाए तो सबसे पहले Honda C G one two five को देख लेते हैं। Honda C G one two five को जो आपको टैंक मिल रहा है ये 9.2 लीटर्स का टैंक है। और इस बाइक की अगर हम पेट्रोल एवरेज की बात कर लें तो पेट्रोल एवरेज ये बाइक आपको 30 से 35 तक ईजिली दे देता है। कुछ लोग क्लेम करते हैं 40 तक भी, तो 40 तक भी आप अचीव कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि आपको बाइक को 40 से 60 की स्पीड तक मैक्सिमम चलाना पड़ेगा, इससे ऊपर ना ही चलाएं, क्योंकि अगर आपने एवरेज निकालनी है तो स्पीड आपको यही मेंटेन करनी पड़ेगी और आपका जो बाइक है उसका इंजन भी मेंटेन होना चाहिए। मतलब ये कि timely tuning, timely oil change, तो ये सब कुछ होगा तब जाके आपको 40 से ऊपर Honda C G one two five petrol average देगा, वरना आपको इससे 30 से 35 तक इजीली मिल जाती है। इसके बाद अगर आए बजाज की तरफ तो बजाज का जो आपको टैंक मिल रहा है ये 11 लीटर का टैंक है। और 11 लीटर के टैंक के साथ अगर हम बात करें इस बाइक की पेट्रोल एवरेज की, तो इस बाइक की कंपनी क्लेम्ड जो आपको पेट्रोल एवरेज मिल रही है वो है ऑलमोस्ट 60 से 65 किलोमीटर पर लीटर।
60 से 65 किलोमीटर पर लीटर इसकी माइलेज क्लेम की जाती है कंपनी की तरफ से। अगर आप बात करें मिनिमम की तो मिनिमम 50 तक तो मिल ही जाती होगी इस बाइक की पेट्रोल एवरेज, और अगर मैक्सिमम की बात करें तो ये 70 तक भी चला जाता होगा। तो इस हिसाब से अगर हम पेट्रोल एवरेज का पॉइंट और टैंक का पॉइंट दें तो दोनों के पॉइंट्स डेफिनेटली बजाज को जाएंगे। इसके बाद अब आते हैं इंजन की तरफ। तो जो इंजन है Honda CG 125 का, ये है four stroke single cylinder overhead valve engine. Overhead valve होने की वजह से बाइक वाइब्रेशंस तो काफ़ी प्रोड्यूस करता है, लेकिन उस हिसाब से आपको पावर भी बड़ी ज़बरदस्त देता है। अगर इसके बोर एंड स्ट्रोक की बात करें तो बाइक का जो बोर है वो है 56.5 mm, बाइक का स्ट्रोक है 49.5 mm। बाइक के स्टार्टिंग सिस्टम के अंदर आपको किक स्टार्ट मिल रहा है सिर्फ। बाइक के अंदर आपको फोर गियर ट्रांसमिशन मिल जाएगी, तमाम गियर्स बाकी आगे की तरफ लगते हैं। और उसके अलावा बाइक की अगर हम टॉप स्पीड और पिकअप की बात करें तो बाइक की पिकअप बहुत ज़बरदस्त है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जितने भी वन टू फाइव सीसी कैटेगरी के बाइक्स हैं उनमें सबसे बेस्ट पिकअप आपको इस बाइक की मिल जाएगी। और टॉप स्पीड की भी अगर हम बात करें तो टॉप स्पीड इस बाइक के अंदर पाँचवा गियर नहीं है, वरना सबसे ज़्यादा टॉप स्पीड भी इस बाइक की होती। अभी तक जो आपको टॉप स्पीड मिल रही है इस बाइक की वो 110 से 120 के दरमियान है। और मेरे ख्याल में आ, मैंने पर्सनली जितना चलाया है इस बाइक की टॉप स्पीड 105 से 110 तक ही है। अगर इस बाइक की हॉर्स पावर की बात की जाए तो ऑलमोस्ट 10.5 से 10.8 तक ये बाइक हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है। और अगर इसकी टॉर्क की बात करें तो ऑलमोस्ट 11 न्यूटन मीटर टॉर्क ये बाइक प्रोड्यूस करता है। इसके बाद अब हम आए बजाज की तरफ, तो बजाज के अंदर आपको जो इंजन मिल रहा है ये है four stroke single cylinder overhead camshaft engine. Overhead camshaft होने की वजह से बाइक वाइब्रेशंस जो है वो थोड़ी सी कम प्रोड्यूस करता है और पावर उस हिसाब से आपको थोड़ी सी फिर कम मिल जाती है। डिस्प्लेसमेंट की अगर हम बात करें तो 124.4 क्यूबिक सेंटीमीटर बाइक की डिस्प्लेसमेंट है। मैक्सिमम पावर जो इस बाइक की आपको मिलती है, मतलब इसकी हॉर्स पावर की बात करें तो 10.7 इस बाइक की हॉर्स पावर है, जो कि ये 8000 आरपीएम के ऊपर प्रोड्यूस करता है। बाइक के अंदर आपको जो टॉर्क मिल रही है वो है 11 न्यूटन मीटर टॉर्क, जो कि ये 5500 आरपीएम के ऊपर प्रोड्यूस करता है। बाइक की अगर हम बोर की बात करें तो इस बाइक का आपको जो बोर मिल रहा है वो fifty fifty two M M, bike का स्ट्रोक है 58.6 एम एम। बाइक के अंदर आपको जो कंप्रेशन रेशो मिल रही है वो 9.8 रेशो वन है। इस बाइक की टॉप स्पीड आपको 95 किलोमीटर पर आवर तक मिल जाती है। बाइक की राइडिंग रेंज जो है वो है 660 किलोमीटर, मतलब एक टैंक के अंदर ये बाइक 660 किलोमीटर तक चल सकता है। इस बाइक के अंदर आपको कार्बोरेटर सिस्टम नहीं मिल रहा, इस बाइक के अंदर है fuel injection system, EFI system bike के अंदर इंस्टॉल्ड है, जिसकी वजह से बाइक आपको एवरेज भी बहुत अच्छी देता है और उस हिसाब से स्पीड भी अच्छी दे सकता है। एक और चीज़ इस बाइक के अंदर बड़ी यूनिक है कि इस बाइक के अंदर आपको स्पार्क प्लग्स एक नहीं मिलते, दो स्पार्क प्लग्स इस बाइक के अंदर अवेलेबल हैं जो ज़्यादा बेहतर करंट प्रोड्यूस करते हैं और उस हिसाब से आपको थोड़ी सी पावर में भी इंक्रीज़ मिलती है और बाइक की पेट्रोल एवरेज भी इस इस हिसाब से बेहतर हो जाती है। और अगर बाइक की ट्रांसमिशन की बात कर ली जाए तो बाइक के अंदर पाँच गियर्स हैं और तमाम गियर्स बाकी आगे की तरफ रखते हैं।
अब अगर दोनों में से किसी को पॉइंट दें तो इंजन का पॉइंट तो डेफिनेटली बजाज की तरफ जाता है, लेकिन मैं एक पॉइंट अपने Honda CG 125 को भी देना चाहूँगा। उसकी रीज़न ये है कि पावर जो है वो आपको Honda CG 125 के अंदर बेहतर मिल रही है बनिस्बत इस बाइक के। अब इसमें कुछ लोग कहेंगे कि आपने हॉर्स पावर उसकी तो कम बताई है, इस बाइक की थोड़ी सी ज़्यादा बताई है, तो ये कैसे हो सकता है कि इस बाइक की पावर कम हो। तो वेट भी काफ़ी मैटर करता है। अब मैं वेट भी आपको बता देता हूँ दोनों बाइक्स का। सबसे पहले तो आप सुन लें Honda CG 125 का, तो पूरा का पूरा 100 किलो Honda CG 125 का वेट है, जबकि जो आपको वेट मिल रहा है बजाज का वो है एक सौ इकतीस इशारिया पाँच किलो। तो वेट का कितना डिफरेंस आ गया है, फिर बंदे जो बैठेंगे उसके ऊपर जो चलाने के लिए उनका अपना वेट है, तो इस तरह वेट का काफ़ी डिफरेंस आ जाता है और उस हिसाब से पावर जो है वो आपको Honda CG 125 के अंदर बेहतर मिलती है, या आप ये कह लें पावर टू वेट रेशो जो Honda CG 125 का है वो बहुत बेहतर है। अब अगर ब्रेकिंग की बात कर लें तो सिंपल Honda CG 125 के अंदर आपको बहुत साइड्स पे ड्रम ब्रेक्स मिल रही हैं, आगे भी पीछे भी। अगर बजाज की बात की जाए तो बजाज के अंदर आपको फ्रंट पे डुअल पिस्टन कैलिपर की डिस्क ब्रेक मिल रही है और बैक पे इस बाइक के अंदर ड्रम ब्रेक है, तो ब्रेकिंग का पॉइंट तो डेफिनेटली जाएगा बजाज की तरफ। अब आते हैं प्राइस की बात करने, तो प्राइस में सबसे पहले बात करते हैं Honda CG 125 की। Honda CG 125 की इस वक्त जो लेटेस्ट प्राइस चल रही है वो है दो लाख उनतीस हज़ार नौ सौ रुपये, two lakh twenty nine thousand nine hundred rupees इस बाइक की पाकिस्तानी लेटेस्ट प्राइस चल रही है। अगर दूसरी तरफ बजाज की बात की जाए तो इसकी लेटेस्ट प्राइस है seventy six thousand eight hundred Indian rupees में। अगर इसको कन्वर्ट करें पाकिस्तानी रुपीज़ में तो ये आपके बनते हैं जी दो लाख पैंसठ हज़ार रुपये, two lakh sixty five thousand rupees ये पाकिस्तानी बनते हैं, जबकि आपको जो simple Honda CG 125 है वो मिल रहा है दो लाख उनतीस हज़ार नौ सौ रुपये का। प्राइस डिफरेंस आपके सामने आ गया है, उस हिसाब से आपको चीज़ें भी काफ़ी डिफरेंट मिल रही हैं। और इस वक्त जो सबसे सस्ता बाइक है वो यही है बजाज का C T one two five X India के अंदर, और पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त वन टू फाइव सी कैटेगरी के अंदर सबसे सस्ता बाइक है वो है होंडा का simple C G one two five, और वो डेफिनेटली सस्ता है। सो गाइस, ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को bike Mania को लाइक सब्सक्राइब करें। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।